बार बार नमन करते वे बिन बंधों आप सब का हिर्डे से विनंदन करता हूँ बैन और भाईयों अपनी अद्मुत हस्पसिल्प और कला के लिए यह छेत्र विख्यात है यहां का हैंडों दिल्ली में और NCR में नुएडा और गुडगाओं के बाब जोद पिल्खोवा के हमारे हस्प सिल्पी और कारिकरों ने अपने होनर का लोहा हैंडों के मात्रम से मनुआ ही दिया मैं ऐसे सभी हस्प सिल्पी और कारिकरों का भी हिर्दै से अविनंदन करता हूँ मंच परवपस्ति भारती जन्ता पार्टी के छेत्री अध्यक्स सी सतेंद्र सिसोधिया जी अप्तरप्रदेश सरकार में मंत्रि मंडल के मेरे सयोगी सी सुनील सर्मा जी नरेंद्र कस्यप जी लोगसवा गाजियावाद के प्रत्यासी सी अतुल गर्ग जी जिलाद्व्यक्स नरेश तोमर जी जिलाप्रभारी सत्ता सेनी जी लोक्त्रिय विदायक्सी धर्मेश तोमर जी पूर छेत्रे अध्यक्स स्रीमती लज्जारानी गर्ग जी जिलापंचायद के अध्यक्स स्रीमती वेखा नागर जी आज के इसे कारिक्रम में पस्तित सयोगी दल राष्टिय लोग दल के जिलाके अत्म्यक्स सी रविंद्र चौदरी जी राष्टिय महामंत्री असोग त्यागी जी असोग गोयल जी मंच परमस्तीत भारती जन्ता पार्टी के हमारे सभी पदादिकारिकान अपस्तित साटा चौरासी से जड़ेवे दोलाना बितांसवा चेत्र से जड़ेवे मेरे सभी बैनोर भाईयो राम नौमी के अगले पिन ही मुझे इस चेत्र में आने का उसर प्राप्प हुआ है बैनोर भाईयो कल आप में अयोत्या धाम में देखा होगा सूर्य वंस के सिरोबनी मर्यादा प्रसोत्तम प्रवुसी राम को ठीक दोपहर में बारा बजे भगवान सूर्य की केर्णा से कैसे अभिसेख हो रा था पूरा सनातन भारत कवरों से अलोकित हो रा था या अदवुच्छाण हम सब के सामने कैसे आया या आप में से किसी से छुपावा नहीं है और बैन और वाईयो इस प्रकार के छण बार बार हमारे जीवन में आये ये जीवन तताव निलंतर बनी रहे इसी कावहान करने के लिए आज गाजियाबाद संस्तिय छेत्र में आप सबसे संबाद करने के लिए मैं आपके बीच आया हूँ बैन और भाईयो पहले चरण का चुनाओ कल संपन होगा और दूसरे चरण में गाजियाबाद में आपको लोगसभा के लिए अपने प्रत्याशी को चुन करके भेजना है पुरे देश के अंदर आज एकी लहर है एकी स्वर्बूज रहा है और उत्तर दक्सिर्ट पूरा पस्रिम मुझे इस दोरान लगभग पान से छे राज्यों में जाने का उसर प्राप्त हुआ और मैं और भायों जो जन्ता की आवाज है वह जन्ता की आवाज आज देश की आवाज बन लिए है और वह आवाज है कि फिर एक बार फिर एक बार अब की बार अब की बार बहन और भायों यह अब की बार मोदी सरकार और अब की बार 400 पार का जो यह नारा देश के अंदर गूज रहा है वैसे ही नहीं गूज रहा है इसके पीछे बिछले 10 वर्ष के अंदर वा परिवर्तं है हमारी पीड़ी सवा के साली है कि हमने इस ने भारत का अंदर्शन कर रहे है इस ने भारत में जिस ने भारत में आज दुनिया के अंदर भारत का सम्मान वड़ रहा है जिस ने भारत की सीमा है सुरक्षित है आतंगबाद और नकसलबाद नियंतित हुआ है अराजटता नियंतित हुई है बेटी और व्यापारी सुरक्षित हुआ है बड़े बड़े इंफ्रेंस्टेक्चर के कारे हो रहे हैं हाईवे, वेलवे, मेट्रो, IIT, IAM, AIMS, ट्रिपल आईटी, वर्ड क्लास इंवस्टीच दिल्ली से मेरट के बीच 12 लेन का हाईवे बन चुका है रैपिड रेल पर कार्या, युद्धस्तर पर चलना है, मेरट तक पहुँच चुकी है और इस वर्ष के अंद तक, मेर अर्शीती के अंदर, हम लोग मेट्रो का काम भी प्रारब कर चुके होंगे बैदोर भाईयो, याद करिये, जब 2014 में मोधी जी आये थे, तब देश के अंदर मातर 5 सहरों में मेट्रो थी, आज 20 सहरों में मेट्रो है और अकेले यूपी के अंदर 600 एरों में मेट्रो आ चुकी है गाजियाबाद, नुएडा, ग्रेटर नुएडा, आगरा, कानपूर, लखनो अभी मेर अर्ट के अंदर हम काम प्रारब करने जा रहे हैं जब मोदी जी आए ते 14 में तक योग साफ एम्स थे आज देश के अंदर 22 एम्स है ऐसे ही कई पुना बिर्दी हुई है, हर एक छेत्र में एंफ्रास्टर्चर देश की अर्थ विवस्ता की रीड है और गरीब कर लियान करी योजनाओं की तो कोई सानी ही नहीं, कोई तुल्ला ही नहीं याद करिए 2014 के पहले भूप से मोदों की सिकायत आती थी मोदी जी आए उन्होंने चाती मद मजब छेत्र भासा के आदार पर नहीं बलकि सब का साथ और सब के विकास के आदार पर उन्हें देश के अंदर योजनाओं का लाप देने के लिए जो अभिहान प्रारंब किया आज उसका प्रारंब हम सब के सामने है बैगर भाईयों की सुरूप में सामने है आप इस बात को देख सकते हैं करोड रोग अश्य नहीं करोड पिसले चार वर्स से फ्री में रासन की स्विशविश्टा की ळाप पराब्त कर रहे हैं और अगले 5 वर्स तक फ्री में रासन मिलेगा याद कर Ireland भारत को तोड करके पाकिस्टान बना भारत की भोमिका ज्यादा भू भाग एक बड़ा भूब आग गया जितनी आवादी थी उससे ज़्यादा भूब आग गया लेकिन बैन और वाईयो आज पाकिस्तास भारत चाह अशी करोड लोगों को फ्री में रासन दे रहा है वहीं पाकिस्तान में 20 करोड की आवादी भूगों मरने की स्थिति में है वह भूग के लाले हैं यह स्थितियाद पाकिस्तान की है भारत के अंदर 60 करोड लोगों को पांच लाग रुपे की आईश्मान भारत की सुविदा और उत्तरब्रदेश में तो हमने रही व्योस्ता की कि जिस देक्ति के पास आईश्मान भारत का काड़ नहीं विदायक, सांसद या पीडित स्वेम भी एक्लिकेशन गना के भेज देता है तो मोदी जी ने पहले से ही जंदन एकांट खुरवाए हुए है हम सीधे पैसा उस पीडित के खाते में भेज देते हैं जिससे वो उपचार करा सके और किसी को भी उपचार के भावों में भटक ना पड़े पचास करोड़ों के जंदन एकांट खुल गए बारा करोड़ किसानों के लिए प्रदानमंत्री किसान सम्मान इदी का लाप बारा करोड़ घरों में सोचा लेका निर्मान दस करोड़ गरीबों के घर में उज्जुला योजना के लपीजी के फ्री के कनेक्शन चार करोड गरीबों के लिए पकान बन जाना धाई करोड गरों में विजली के कनेक्शन मिल जाना धेर सारी ऐसी गरीब कल्यान करी योजना है जितनी पाकिस्तान की आवादी है उससे बड़ी आवादी भारत के अंदर पिसले दस वर्स में गरीबी रेखा से मुक्तों करके एक साल जीवन-चीवन यापन कर रही है बैन और भाईयों जो ये परिवर्तन आपको देखने को मिलना है देश के इंदर जो ये परिवर्तन है ये परिवर्तन का कारण केवल और केवल देश के ससी प्रदान मंत्री सी नरेंद्र मोधी जी है और इसलिए बेहन और भाईयों जो आपने कल अयुद्या में देखा भगवान राम का भगवान सूर्य के द्वारा सीरे सीरे तिलग हो रहा है वरा देश और पुरी दुनिया देख करके उत्साई भी उत्सा और अमंग में थी पांसो वर्सों के बाद राम्यला को अपनी जनद भूवी पर अपना जन्मुत्सों मनाने का औसर प्राप्त हुआ बेन और भाईयों में फ्रूशना चाहता हूँ ये जो कारिक्रम कला युद्या में हुआ कॉंग्रेस सपा पसपा की सरकारे होती तो क्या ये हो पाता क्या क्या ये लोग कर पाते क्या राम मंदिर का निर्मान कर पाते क्या जम्मो कस्मीर में धारा 370 अड़ा पाते क्या तीन तलाग के को परफा को ये समाप्त कर पाते क्या हर घर नल्व की योजना लागो हो पाती क्या बैन और भाईयों ये सपा पसका और कॉंग्रेस ने तो उत्तरब्रदेश को दंगा और कर्फ्यू की चपेट में ला दिया था हर दूसरे दिन दंगा मेहनो मेहनो कर्फ्यू आज कर्फ्यू नहीं है आज तो धूम धड़ा के के साथ काबड यात्रा निकलती है इस चेत्र में कोई रोक तोक नहीं नौजमान के लिए हजिविका भी है तो आपकी आस्ता का सम्मान भी है विकास भी है तो गरीब करल्यान का रीयोजनाएं भी है बेटी और यापारी दोनों सुरक्सित है तो सुरक्सा का एक बैध्यृतर माहल भी दिया गया है क्या यह सपाबस्वार कॉंग्रेस के लोग दे पाते और इसेले मोदी जी ने कहा है कि बेढ़ और भाईों हमें विक्सित भारत बनाना है दिक्सित भारत के लिए दिक्सित उत्तरव्रदेश चाहिए और दिक्सित उत्तरव्रदेश के लिए मोदी जी तीसरी बार प्रभानमंत्री बनने चाहिए मोदी जी प्रभानमंत्री बने इसके लिए अप्दुलगर्ग यहां से सांसद बने इसके लिए भारतिये जंता पार्टी ने उन्हें अपना प्रत्यासी बना करके आपके बीच में उतारा है और वेन और वयों इसलिए हम लोग आपके बीच आये हैं आपसे कहने के लिए कि रान मंत्री मोधी जी कि संकल्पना के इंडू दिक्सित भारत के लिए आत्म निर्वर भारत आउस्यक है आत्म निर्वर भारत के लिए उत्तर्वरेश का आत्म निर्वर होना आउस्यक है और इसी के लिए आज हम सब आपके बीच आये हैं आप सब सहमत हैं सहमत हैं मैं और वायों मैं आपसे एक बात और कहने के लिए आया हूँ अतुलगर्ग का इस दोरान चुनाओं के दोरान गाओं गाओं घर घर घूमना कखिन होगा क्योंकि चुनाओं तो क्यों 14 दिन का होता है 2000 से दिन काओं पढ़ते हैं वाड अलग हैं, मोहले अलग हैं, ताउन एरिया अलग है इसलिए आप सबको मोधी जी और योगी जी का प्रतिनिदी बनना पड़ेगा और अतुलगर्ग स्वेव बनना पड़ेगा सहमत है ना? सभी लोग सहमत है अतुलगर्ग को कबल चुनाचिन पर बाहरी बहुमत से मिजही बना के बेजेंगे बना के बेजेंगे इसी कावान करने के लिए हम दो काया है यापे 26 अप्रेल को दूसरे चर्ण में मत्तान है आपके हाँ तो अभी से तैयारी घर घर चाकर के एक एक ओड को सजोने का कार्य और कमल खिलाने का कार्य आपको करना है सहमत है? तो बेन और वायो अचुलकर्दी जी मेरे पास सामने हां कड़े है आप दोनों हात प्ला करते हैं आस्वास्प कर गए मेरे साथ को लें आपके भारत माता की भारत माता की भारत माता की आप देख रहे हैं भारत का सर्वश्रेष्ट न्यूस चैनल भारत समाचार